दोस्तों, garlic bread तो आपने बहुत बार खाए होंगे, मार्केट से मंगाए होंगे या फिर घर पे बनाए होंगे, पर ये जो रेसिपी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, गारंटी है आपने पहले नहीं चखे होंगे। और मार्केट से जब हम खाना ऑर्डर करते हैं तो घर पे आते आते वो लगभग आधी ठंडी हो चुकी होती है। तो मेरी ये वाली पनीर stuffed garlic bread अगर आप घर पे बनाते हैं तो साफ साफ आपको दो फ़ायदे हैं। एक तो आपको गर्मा गर्म रुई जैसी सॉफ्ट ब्रेड मिलेगी खाने के लिए, और दूसरी आप इसे घर पे बना रहे हैं तो आपको पता है कि आप इसमें क्या क्या डाल रहे हैं, तो इस पर आप ज़्यादा भरोसा कर सकते हैं। हेलो दोस्तों and welcome back to Amritazkitchen. आज मैं आपसे शेयर करूंगी मेरी पनीर stuffed garlic bread की रेसिपी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए let's start baking.
सबसे पहले हम ब्रेड बनाने की तैयारी करेंगे। तो डो बनाने के लिए हम लेंगे मैदा, चीनी, नमक, थोड़ी सी garlic powder और फिर मिलाएंगे yeast. ये इंस्टेंट ड्राई यीस्ट है तो इसे तुरंत ही इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन्हें मिक्स करेंगे थोड़ी ध्यान से ताकि नमक सीधा जाके यीस्ट पे ना गिरे। और फिर गुनगुने दूध मिला के हम गीला सा आटा लगाएंगे। इस स्टेज पे मिला लेंगे थोड़ी सी बटर और फिर बटर के साथ डो को कम से कम सात से दस मिनट अच्छे से मसलेंगे जब तक कि ये चिकना ना हो जाए। देखिए डो अभी तैयार है। अब इसे एक बोल में रख के चारों तरफ बटर से ग्रीस कर लेंगे और फिर एक क्लिंग रैप या फिर गीले कपड़े से ढक के एक से डेढ़ घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ेंगे। और तब तक हम अपनी पनीर की स्टफिंग बना के तैयार कर लेते हैं। कढ़ाई में लेंगे दो चम्मच बटर और उसमें मिला लेंगे दो चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन की कलियां। एक मिनट के लिए सौटे करेंगे बस। और फिर इसमें डालेंगे पनीर और फिर से एक मिनट चला लेंगे। बहुत कम ही मसाला पड़ता है इसमें, तो डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, पीरी पीरी मसाला और काली मिर्च पाउडर। एक से दो मिनट बस पनीर को मसालों के साथ पका लेना है और फिर फ्लेम ऑफ कर देंगे और पनीर में मिला देंगे बारीक कटी हुई फ्रेश धनिया और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए डो अभी फुल के दुगनी हो चुकी है। अब इस पे से कवर हटा देंगे और इसे थोड़ी सी मसल लेंगे फिर से।
अब फर्श पे थोड़ी सी मैदा छिड़क के डो को गोल बेलेंगे। आप जिस भी ट्रे पे ब्रेड को बेक करेंगे उसके साइज़ के अनुसार अपनी ब्रेड की लंबाई रखिएगा। अब इसके आधे हिस्से पे हमें पनीर की स्टफिंग को रखनी है और फिर इस पे जाएगी ढेर सारी चीज़। मैंने मोज़रेला और चेडर को मिक्स करके लिया है। अब चीज़ के ऊपर थोड़ी सी पिज़्ज़ा सीजनिंग स्प्रिंकल करेंगे। अब किनारों पे ऐसे पानी लगानी है ताकि ब्रेड अच्छे से जुड़ सके और बेक होते समय खुल ना जाए। और फिर ऐसे दूसरे हिस्से को उठा के ब्रेड को लॉक करेंगे। अब इसको आराम से उठा के अपनी बेकिंग ट्रे पे रख दीजिए। मैंने ट्रे पे पहले ही पार्चमेंट पेपर लगा के बटर से ग्रीस की हुई है। अब ब्रेड के ऊपर हमें अच्छे से बटर ब्रश करनी है और उस पर थोड़ी सी गार्लिक पाउडर स्प्रिंकल करेंगे। अब सारे काम हो जाने के बाद हमें ऐसे हल्के हल्के कट्स लगा देनी है, डीप कट्स नहीं करनी है, नहीं तो चीज़ बाहर आ जाएगी। और इसे मैं अभी ओवन में रखने जा रही हूँ दो सौ दस डिग्री सेल्सियस पे बीस मिनट्स के टाइमर के साथ। दस मिनट के बाद हमें ब्रेड को एक बार ओवन से निकाल के ऊपर फिर से बटर ब्रश करनी है और फिर इसके ऊपर थोड़ी सी ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल करके फिर से हम इसे ओवन में रखेंगे दस मिनट के लिए। हमारी ब्रेड अभी बेक हो चुकी है तो इसे ओवन से बाहर निकाल लेते हैं। सर्व करने से पहले कट्स को थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हैं ताकि टुकड़ों को अलग करने में आसानी हो। ओ, थोड़ी सी चीज़ निकल आई। घर पे बनाने की यही खासियत है कि आप इसमें अपनी मर्ज़ी से चीज़ या पनीर डाल सकते हैं। ये जो लास्ट वाली ब्रेड की टुकड़ा है आप देख सकते हैं इसमें भी चीज़ पुल अच्छे से हुई है और अंदर तक पनीर की स्टफिंग भी पहुंची है। दिखाती हूँ आपको, देखिए, है ना मज़ेदार। और ये ब्रेड भी बिल्कुल रुई जैसी सॉफ्ट है और सबसे बढ़िया बात, आप इसे गर्मा गर्म एंजॉय कर सकते हैं। मुझसे तो और इंतज़ार नहीं हो रही है दोस्तों, मैं इसे अभी ख़त्म करने वाली हूँ। आप भी इसे घर पे ज़रूर बनाइए, एंजॉय।